हाय एवरीवन, अब हम लोग React Native के अंदर बेसिक स्टाइलिंग के बारे में बात करने वाले हैं। और कहते हैं ना, जो दिखता है वो बिकता है। आप चाहे एप्लीकेशन के अंदर जितना मर्जी स्ट्रॉन्ग लॉजिक लगा लो, अगर आपका यूआई अच्छा नहीं है, बिल्कुल टूटा फूटा बिखरा हुआ पड़ा है, तो कोई भी आपकी एप्लीकेशन को पसंद नहीं करेगा। चाहे आपने बहुत ज़बरदस्त लॉजिक लगा दिया हो, बट उसका कुछ भी फायदा नहीं है अगर आपकी यूआई डिसेंट नहीं है। तो एटलीस्ट हमें किसी भी टेक्नोलॉजी के बारे में Basic Style आना चाहिए। अब हम लोग यहाँ पे React Native की बात कर रहे हैं, तो इस वीडियो के अंदर React Native का Basic Style देखेंगे। आने वाले पार्ट्स के अंदर हम लोग एडवांस स्टाइल के ऊपर भी जाएंगे, एनिमेशन के ऊपर भी जाएंगे, सब कुछ सीखेंगे, बट अभी के लिए बेसिक। सो, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि React Native के अंदर आप कितने तरीके से स्टाइल कर सकते हो। एक इनलाइन होता है, एक इंटरनल होता है और एक्सटर्नल होता है। तीनों का एग्जाम्पल लेके मैं आपको बताऊंगा, अच्छे से समझाऊंगा। उसके बाद में देखो, यहाँ पे हम लोग जो properties सीखने वाले हैं ना, वो बेसिक जरूर है बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी आप एक एप्लीकेशन के अंदर स्टाइल करना शुरू करोगे ना, तो एटलीस्ट इन properties का यूज डेफिनेटली करोगे। ऑल राइट, सो आपको यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी हम लोग कवर करने वाले हैं। अब मैं क्या करता हूँ, कोड एडिटर को ओपन करता हूँ। ये हमारा कोड एडिटर है और ये है हमारा एमुलेटर जिसके अंदर हम लोग आउटपुट चेक करने वाले हैं। अभी के लिए मैंने यहाँ पे एक सिंपल व्यू लिया है और एक सिंपल टेक्स्ट ले रखा है ताकि मैं इसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिख पाऊँ। स्टार्ट करते हैं इनलाइन स्टाइल के साथ में। इनलाइन स्टाइल कहाँ पे यूज करते हैं? जब हम लोग एक कंपोनेंट लेते हैं, आपको पता है ना, जो भी हम लोग यूआई लिखते हैं React Native के अंदर, उनको टैग्स नहीं बोलते, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, कंपोनेंट। सो जो भी स्टाइल हम लोग एक कंपोनेंट के अंदर ही कर देते हैं उसको हम लोग बोल देते हैं इनलाइन स्टाइल। और ऐसा नहीं कि हम लोग ये स्टाइल यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे तो वो नॉर्मल टेक्स्ट बन जाएगा जो भी हम प्रिंट करना चाहते हैं इस टैग के यहाँ पे जब हम लोग स्टाइल करते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली स्टाइल, और इसके अंदर जैसे आप स्टाइल लिखोगे ना, आपको डबल ऑब्जेक्ट चाहिए। अब डबल ऑब्जेक्ट क्यों चाहिए? एक तो नॉर्मल ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, और जो सेकंड ऑब्जेक्ट होता है हमारा जेएसएक्स का होता है। ऑलराइट, सो यहाँ पे आपको कैसे लिखना है, जैसे कि आप लेट से फॉन्ट साइज चेंज करना चाहते हो, आप इसको थोड़ा सा बड़ा देखना चाहते हो, ठीक है, तो आप सिंपली लिखो यहाँ पे फॉन्ट साइज। और ये जो स्टाइल होती है ना React Native के अंदर, वेब से काफी मिलती जुलती है। वहां पे हम लोग कैसे लिखते हैं, font minus style, hyphen style लिखते हैं ना, तो यहाँ पे हमें जस्ट कैपिटल साइज के अंदर यानी कि कैमल केस के अंदर लिखना है फॉन्ट साइज, इस तरीके से लिखना है। और उसके बाद में कोई भी वैल्यू दोगे तो यहाँ पे पिक्सल्स नहीं आते, बस नॉर्मल वैल्यू होती है। जैसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ थर्टी, तो यहाँ पे साइज अपने आप थर्टी ले लेगा। यहाँ पे पिक्सल वगैरह वाला कोई सीन नहीं है। अगर आप थ्री हंड्रेड कर दोगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे आ जाएगा, बट पिक्सल वगैरह की डेफिनेटली आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। परफेक्ट, ये हो गया एक। अब आपको मान लो एक और इसके अंदर स्टाइल ऐड करना है, तो आप क्या करोगे, तो आप लेट से आप इसका कलर ऐड करना चाहते हो तो कोमा कलर और कलर आप डाल सकते हो लेट से रेड, इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गई हमारी इनलाइन स्टाइल। अब मैं यहाँ जो एक्सप्लोर है ना इसको बंद कर देता हूँ ताकि हमारे पास यहाँ पे वर्किंग एरिया थोड़ा सा बढ़ जाए। अब अब इनलाइन स्टाइल तो हमने देख ली, इंटरनल स्टाइल क्या होती है वो मैं आपको बताता हूँ। ऐसी स्टाइल जो आप एक कंपोनेंट के लिए बनाते हो या फिर एक ही फाइल के अंदर बनाते हो, उसको हम लोग बोलते हैं बेसिकली Internal style. सो जैसे कि मैं यहाँ पे एक और टेक्स्ट ले लेता हूँ। अब मैंने एक और टेक्स्ट ले लिया, तीन ले लिए मैंने, चार ले लिए। अब देखो हो क्या रहा है कि सबके ऊपर same font size and same colour apply हो रहा है। और अब मान लो कुछ और भी properties हैं आपके पास, जैसे कि आपके पास है यहाँ पे बैकग्राउंड कलर और यहाँ पे आपने लगा दिया ग्रीन इस तरीके से, ठीक है। अब सेम चीज आपको यहाँ पे भी चाहिए वो। तो अब आपको थोड़ा अजीब नहीं लग रहा कि यार हम लोग जो कोड है उसको बार बार रिपीट ही करते जा रहे हैं, सेम कोड हम लोगों ने चार बार लिख रखा है, तो ये कहीं कॉमन कोड होना चाहिए, राइट। सो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक कंपोनेंट के अंदर ही हम लोग Internal Style यूज कर लेते हैं। कैसे? सबसे पहले रिएक्ट के अंदर से आपको यहाँ पे निकालना पड़ेगा स्टाइल शीट, ये निकाला, और ये रिएक्ट के अंदर से नहीं निकालना आपको, सॉरी, ये React Native के अंदर से निकालना है, मैंने गलत जगह पे निकाल लिया। ओके, सो अब इसको यूज कैसे करना है, जहां पे आपका कंपोनेंट खत्म होता है उसके बाद में कर लो या फिर उससे पहले कर लो, इवन कंपोनेंट से बाहर होना चाहिए वो बेटर रहेगा। तो उसके लिए आप कोई भी यहाँ पे कॉन्स्ट ले लो, जैसे मैं यहाँ पे एक नॉर्मल कॉन्स्ट ले लेता हूँ जिसका नाम यहाँ पे कर देता हूँ स्टाइल्स, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे simply style sheet dot create, ठीक है। अब क्रिएट बेसिकली एक फंक्शन होता है जिसके अंदर हम लोग एक ऑब्जेक्ट लेते हैं। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हमारा पूरा का पूरा स्टाइल आता है। मान लो मैं एक टेक्स्ट बॉक्स के लिए स्टाइल लगा रहा हूं, तो मैंने यहाँ पे लगा दिया टेक्स्ट, ठीक है, इस तरीके से टेक्स्ट बॉक्स लगा देता हूं मैं, ठीक है। ये हमारी की हो गई। कोलन करके इसके अंदर हम लोग लिखेंगे स्टाइल, जैसे कि मैं यहाँ पे लगा देता हूँ colour is let's say blue, ठीक है, इस तरीके से लगा सकते हैं। तो हमने यहाँ पे जो कलर था वो ब्लू लगा दिया, बट ये आएगा किसके अंदर, स्ट्रिंग के अंदर, ठीक है। अब इस स्टाइल को उठा के ना आप कहीं पे भी लगा सकते हो। तो अब मैं अभी के लिए जो इनलाइन वाली स्टाइल है ना, इसको एक टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर रख देता हूँ, ऊपर वाले के ऊपर, और जो नीचे तीनों है ना इसके ऊपर मैं कर दूंगा यहाँ पे हमारी Internal Style. सो सब कुछ मैं हटा दूंगा यहाँ से इस तरीके से। अब मुझे यहाँ पे सिंगल करली ब्रेसेस चाहिए, because एक करली ब्रेसेस हम लोग यहाँ पे ऑलरेडी यूज कर चुके हैं। इसके अंदर हमें क्या यूज करना है, जो भी हम लोगों ने यहाँ पे कॉन्स्टेंट लिया है स्टाइल्स डॉट टेक्स्ट बॉक्स, अब इसको मैं सेव करता हूँ तो आप देखो इसके ऊपर एक अलग स्टाइल आ गई। अब थोड़ा सा इसमें और चेंज कर देता हूँ, जैसे मैं इसका फॉन्ट साइज बढ़ा देता हूँ, फॉन्ट साइज मैं कर देता हूँ यहाँ पे थर्टी, जो बाकी सबके साथ ही है, ठीक है। और ये आपको कोट्स के अंदर लेने की जरूरत नहीं है because ये न्यूमेरिक वैल्यू है, ठीक है। हमें परफेक्टली दिख रहा है। अब सेम स्टाइल में उठा के जो दूसरे मेरे टेक्स्ट बॉक्सेस है उनके ऊपर लगा सकता हूँ। अब देखो रिपीट कोड है ही नहीं। अब जितने भी अगर हमें हर कहीं पे भी चेंज भी करना पड़ेगा ना इस लिस्ट के ऊपर, तो हम लोग आराम से कर पाएंगे because हमारे पास एक नॉर्मल क्लास है, ठीक है। अब मैं कुछ और चेंजेस करता हूँ, जैसे मैं इसका बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, ठीक है। बैकग्राउंड कलर आप दे दो, let's say कोई भी दे दो, मैं यहाँ पे ग्रीन दे देता हूँ। ग्रीन ठीक लगेगा अभी के लिए? आ, नहीं ग्रीन अच्छा नहीं लग रहा। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ना, इसको मैं कर देता हूँ light blue, light blue colour है हमारे पास कोई बैकग्राउंड का, ठीक है। और जो कलर है इसको कर देता हूँ यहाँ पे व्हाइट। आप ऐसे उसके अंदर भी लिख सकते हो, कोड के अंदर भी लिख सकते हो, ट्रिपल एफ, इसका मतलब होता है व्हाइट, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आपको ऐसा दिख रहा है, अगर आपको नॉर्मल पूरा ब्लू चाहिए तो आप लोग यहाँ पे ब्लू ले सकते हो, इससे भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। अब मान लो थोड़ा सा आप इसके अंदर ना थोड़ा थोड़ा स्पेस देना चाहते हो सबके अंदर, तो इसमें मार्जिन सेट कर दो, टॉप दे दो, बॉटम दे दो, फिर चारों तरफ दे दो। मैं यहाँ पे बॉटम मार्जिन दे देता हूँ लेट से टेन, ठीक है। जैसे मैंने टेन दिया, थोड़ा थोड़ा इनके बीच में स्पेस भी आ गया। अब आप थोड़ी सी लेट से इनकी मार्जिन देना चाहते हो, पैड, पैडिंग देना चाहते हो कि थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ऊपर और नीचे थोड़ा सा स्पेस बढ़े, तो आप इसके अंदर पैडिंग भी दे सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे सिंपली दोगे पैडिंग, और पैडिंग मैं यहाँ पे कर देता हूँ लेट से फोर, सेव करोगे तो ओके, पैडिंग में एरर आ गया बिकॉज हम लोगों ने यहाँ पे डबल सेमी कोलन लगा लिया था, ठीक है। चार में फर्क नहीं दिख रहा आपको, तो हम लोग थोड़ा बढ़ा देते हैं, दस कर देता हूँ। अभी भी नहीं आई, आएगी भी नहीं बिकॉज यहाँ पे हमारी स्पेलिंग ही गलत है, तो इसको मैं थोड़ा ठीक करता हूँ। और अब आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा इनके बीच में पैडिंग भी आ गया, परफेक्ट, सब कुछ ठीक है। अच्छा, आप कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग सारी की सारी बेसिक चीज़ें देख रहे थे, तो अगर आपको बॉर्डर रेडियस करनी हो तो यहाँ पे लेट से बॉर्डर रेडियस, यानी कि थोड़ा सा बॉर्डर को कर्व भी करना हो, बॉर्डर बॉर्डर रेडियस कर दो आप, let say ten pixel, not pixel actually, normal ten करोगे तो यहाँ पे कोने से थोड़ा थोड़ा बाइंड हो जाएगा इस तरीके से। अगर आपको हाइट देनी है तो आप बेसिकली हाइट भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। जैसे कि हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेंगे हाइट, और जैसे आप हाइट दोगे, आप कुछ भी हाइट दे दो, जैसे आपने दे दिया हंड्रेड, तो इन सब की हाइट होगी वो हंड्रेड हो जाएगी ऊपर वाले को छोड़ के, परफेक्ट। अच्छा, उसके बाद में अब लेट से आप चाहते हो कि जो टेक्स्ट है ना ये थोड़ा सेंटर के अंदर आए, पहले तो मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, ठीक है। आप लेफ्ट और राइट दोनों तरीके से आप इसको सेंटर लाइन करना चाहते हो, तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, सबसे पहले यहाँ पे करो टेक्स्ट अलाइन, ठीक है, टेक्स्ट अलाइन वर्टिकल कर दोगे और इसको यहाँ पे सिंपली कर दो सेंटर, तो ये सेंटर के अंदर आ जाएगा वर्टिकली, ठीक है। अब आपको लेट से इसको हॉरिजॉन्टली वो करना है, लाइन करना है, तो टेक्स्ट अलाइन लिख दो नॉर्मली और यहाँ पे कर दो सेंटर, तो जैसे करोगे ये इधर से भी सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों तरीके से सेंटर में कैसे करना है आपको ये भी पता चल गया। अब मान लो आपको बॉर्डर का कलर देना है, ठीक है, तो बॉर्डर कलर आप दे रहे हो लेट से रेड, ठीक है। जैसे आप रेड लिखोगे क्या आपको दिखेगा? नहीं दिखने वाला, क्यों? बिकॉज वो बॉर्डर की विथ नहीं है, अभी के लिए बॉर्डर की विथ बाय डिफॉल्ट जीरो है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा बॉर्डर विथ और यहाँ पे कर देता हूँ two pixel, not two pixel two, because मैं भी यार वेब वगैरह के ऊपर भी स्टाइल करता हूँ ना, तो थोड़ा सा यहाँ पे पिक्सल वगैरह की वेरी गलती से बोल जाता हूँ, प्लीज मैनेज करना, ठीक है। तो ये एक तरीके से देख सकते हो कि हमारे पास एक इंटरनल स्टाइल हो गया। अब एक पॉइंट आता है, मान लो ये तो एक कंपोनेंट है, आपको 20 कंपोनेंट के ऊपर सेम स्टाइल चाहिए, तो क्या आप हर जगह पे अलग अलग लिखोगे? वो तो गलत हो जाएगा। अगर हम लोग एक कंपोनेंट में हर एक टेक्स्ट बॉक्स के लिए सेम लगा रहे हैं और सेम ही स्टाइल हमें डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट के ऊपर चाहिए, तो हमें क्या करना चाहिए? बेसिकली इस स्टाइल को कहीं बाहर रखना चाहिए ताकि हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट के अंदर भी उसको यूज कर पाए, मानते हो? तो अब उसके लिए क्या करते हैं, हम लोग एक External Style भी करते हैं, ठीक है। हम लोगों ने इन इनलाइन देख ली, ये वाली, अब इंटरनल देख ली, अब हम लोग एक्सटर्नल के ऊपर जाते हैं। एक फाइल बना लो, कहीं पे भी, चाहे किसी स्पेसिफिक फोल्डर के अंदर बना लो या फिर वैसे बना लो। अभी मैं एक ही फाइल बना रहा हूँ तो बाहर ही रख रहा हूँ, ठीक है। आप इसको चाहो तो किसी फोल्डर में रख लेना। इसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ, लेट से स्टाइल ही रख लेता हूँ, ठीक है, स्टाइल डॉट जे एस रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आने के बाद में सिंपली आपको क्या करना है, जो जो चीज़ें आपने ऊपर से इंपोर्ट करी थी ना वही सारी की सारी चीज़ें करनी है। जैसे सबसे पहले तो आपको यही चाहिए, इसको आप कर लो कॉपी। यहाँ पे थोड़ा स्टाइल मैं अलग कर दूंगा, डोंट वरी। लेट से मैंने सारी की सारी चीज़ें हटा दी ताकि आपको मैं एक अलग जगह पे स्टाइल दिखा पाऊँ। और मैंने बैकग्राउंड कलर जैसे कि मैंने रख लिया यहाँ पे रेड, और कलर मैंने यहाँ पे नॉर्मल वाइट रख लिया। फॉन्ट साइज मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसका ताकि आपको अलग ही दिखे, थर्टी फाइव कर देता हूँ, ठीक है। अब बिकॉज हमने ऊपर से स्टाइल शीट इंपोर्ट नहीं करा तो एरर आ जाएगा नहीं तो, ठीक है। तो यहाँ पे करो import something from React Native, और यहाँ से क्या इंपोर्ट करोगे, स्टाइल शीट, स्टाइल शीट इस तरीके से, परफेक्ट। अच्छा, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको कॉन्स्ट को बेशक से हटा दो, यहाँ पे कर दो एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, ठीक है। और इस स्टाइल्स को ना अब ले जाओ आप यहाँ पे आ, इस तरीके से। इवन अगर आप चाहो तो बिकॉज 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 वहां भी हम लोगों ने स्टाइल्स ही रखा हुआ, तो मैं यहाँ पे ई एक्स कर दूं, ई एक्स स्टाइल कर देता हूँ, ठीक है। E X style, that means external style, otherwise दोनों में कंफ्यूज हो जाओगे आप ना, बिकॉज हमने यहाँ पे भी स्टाइल ही लिया हुआ है। तो अब मैं इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं लिखूंगा इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम, बिकॉज ये डिफॉल्ट एक्सपोर्ट है, राइट। अब डिफॉल्ट एक्सपोर्ट को आपको ब्रैकेट देने की जरूरत नहीं है। अगर नॉर्मल एक्सपोर्ट करते हो तो आपको ऐसे ब्रैकेट्स देने की जरूरत होती है, डिफॉल्ट है तो आपको ब्रैकेट्स देने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे आप सिंपली लिख सकते हो स्टाइल्स, ठीक है। अब स्टाइल्स को यूज कहाँ करना है, अब मैं यहाँ पे एक और टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ जैसा हम लोगों ने यहाँ पे लिया हुआ है, और यहाँ पे मैं सिंपली यूज करूंगा external style sheet dot text box. और अब आप देख सकते हो यहाँ पे स्टाइल इन React Native ये आ गया यहां से उठ के। ऑल राइट, ग्रेट। अब एक और एक और अलग से क्वेश्चन आता है कि मान लो आपको दो क्लासेस लगानी है। देखो जैसे हम लोग नॉर्मल वेब के अंदर दो क्लासेस भी अप्लाई कर लेते हैं ना, तो दो क्लासेस कैसे लगाएंगे हम लोग। एक और मैं यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स लेता हूँ, यहाँ पे ना इसके अंदर आप सिंपली इस तरीके से एक एरे बनाओ, ठीक है, एरे बनाया। अब इसके अंदर आप दोनों को स्टाइल कर सकते हो, जैसे कि आपने सबसे पहले कर लिया स्टाइल्स डॉट टेक्स्ट बॉक्स और बाद में External Style का टेक्स्ट बॉक्स। जहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स कोई जरूरी नहीं है, आप एक्स बॉक्स लिख लो, एबीसी लिख लो, जो मर्जी लिखो चलेगा। बस मैंने यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स लिख दिया बिकॉज ये टेक्स्ट वाले बॉक्सेस हैं। और अब देखो जो नीचे था इसका स्टाइल काफी ये बड़ा हो गया, मार्जिन वार्जिन इस तरीके से आ गया यहाँ पे, बिकॉज इसके ऊपर दोनों के दोनों स्टाइल्स अप्लाई हो गई। ठीक है, अगर आपको इसके ऊपर अगेन एक नॉर्मल स्टाइल भी अप्लाई करना चाहते हो इनलाइन तो वो भी पॉसिबल है। जस्ट सिंपली यहाँ पे लिख दो, लेट्स से इस पे मैं कर देता हूँ यहाँ पे मार्जिन टॉप, मार्जिन टॉप के बीच में हाइफन नहीं आएगा, ऐसे आएगा। यहाँ पे कर देता हूँ मैं लेट्स से ट्वेंटी। अब देखते हैं, देखो इनके बीच में ट्वेंटी का स्पेस भी आ गया, राइट। सो लास्ट वाला सबका कॉम्बिनेशन है, ऊपर हम लोगों ने इनलाइन स्टाइल लगाई, फिर इंटरनल लगाई, फिर एक्सटर्नल लगाई और लास्ट में हमने तीनों की तीनों एक साथ लगा दी। तो मेरे हिसाब से हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें देखी हैं और किस तरीके से हम लोग सेंटर में कर सकते हैं टेक्स्ट को, वर्टिकली हॉरिजॉन्टली कैसे बॉर्डर वगैरह दे सकते हैं, कैसे हम लोग थोड़ा सा रेडियस को मैनेज कर सकते हैं, ये सब कुछ सीख लिया हम लोगों ने। ऑलराइट, सो अगर आपको स्टिल कोई कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ, मैं आपको हेल्प करूंगा डेफिनेटली। और चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। Please support me by like this video, subscribe my channel and share your feedback in comment section. और ये पेटीएम डोनेशन के लिए नंबर है। Thank you guys, thank you so much.